आप सभी प्रिय दर्शकों का स्वागत है अदानी पावर एक लॉंग टेम का मल्टी बैगर है स्टॉक चड़ता ही जा रहा है उपर क्या थोड़ा सतर्क होने की जोरत है और क्या है प्राइमरी रीजन इस स्टॉक का उपर जाने के लिए देखिए बहुत बड़े प्रजेक्ट मिल रहे हैं आगे और भी तेजी से काम चलेगा पर क्या करना चाहिए आपको यहाँ पर सही सला देंगे बैलेंस्ट फ्यूँ आई चलका शुरुवात करते हैं प्लीज कंसल्ट यूर फानिशन डवाइजर देखिए हम बहुत बुलिश हैं अदानी ग्रुप के सारे स्टॉक में अदानी पावर इन पर्टिकुलर क्योंकि छोटे प्राइस का स्टॉक है सौर रपे के आस पास का स्टॉक है पर अगर आपने कल नहीं खरीदा आज आपको 206 में मिलेगा आईए चल कर विशलेशन करते हैं प्राइस का क्या एक्षन आया है और क्या है न्यूज यहाँ पर इस स्टॉक के बारे में तो देखिए सबसे पहले अगर आदानी पावर की बात की जाए तो ये लीडर है सेग्मेंट BACA सेक्टर का ग्रूप में 20 परसेंट का अपर सरकिट लगा है अदानी पावर पर और सुभा ही पूरा अच्छे से रंग दिग्या था कि 18 परसेंट का उपर खुला था आदे घंटे के अंदर ही ये तो बहुत अच्छे वॉल्यूम के साथ बढ़ा है करीब करीब 30 लाग शेर एक महिने में महिने में एवरेज होते हैं यहाँ पर कई गुना शेर हुआ है फानेशल कर्णिशन के साब से देखा जाए तो कंपनी बहुत अच्छी है सेल्स इनकी थोड़ी सी डाउन है 2% के आसपास 6,900 करोड के आसपास और यहाँ पर अगर देखेंगे कि प्रिविस क्वाटर के कंपरजन में 7,000 करोड के आसपास इनकी सेल्स थी तो थोल का सा सेल्स में नमरुख है यहाँ पर FII की होल्डिंग करीब 11% के आसपास है साड़े 11% के आसपास आप जारा चार्ट को देखें देखें मौर्निंग में ही इसने अपवर जर्नी शुरू कर दी थी अपनी और देखें आखिर में जाते जाते 126 रुपे 90 पैसे का अपर सर्किट लगा है अदानी पावर का ये स्टॉक आपके पोर्टफोलियो में मस्ट है वे दोस्तों अगर आपने अभी तक स्टॉक को अपने पोर्टफोलियो में एड नहीं किया है तो प्लीज इसको एड कीजगा और देखें वॉल्यूम बढ़ते जा रहे ही गैप खुला है ये गैप फिल करने में भी टाइम लगेगा इसको इसका मतलब यहां से ये अच्छी बात है तरह स्टडीज कुछ देखी जाए कि क्या ये यहां पर ओवर्बोर्ट जोन में आ गया है दोस्तों हम सिर्फ यह नहीं कहेंगे कि कल को ही ये आपको 500 रुपे हो जाएगा नहीं आपको पूरा एनलेसिस करके बताएंगे क्या है राइट लेवल और क्या करनी चाहिए आपकी ये आपकी स्ट्रेडजी यहां पर बुलिंजर बैंड नेरो था काफी एक्सपेंड हो गया है और ये पूरी केंडल बुलिंजर बैंड के बाहर बनी है कुछ और पराइमिटर देखेंगे जिसके साथ पता लगेगा कि क्या ये ओरबोर्ट जोन में है यहां नहीं सबसे पहले अगर हम एलिकेटर इंडिकेटर को देखें अगर आप इन दोनों को यूज़ करते हैं तो प्लीज मेक शोर कि आप सही तरह से इसको समझें और उसको इंप्लिमेंट करें यहां पर सूपर ट्रेंड डारेक्शन अपवर्ड है अल्मोस्ट फिफ्टी डिक्री का एंगल बना रहा है बहुत अच्छी बात है पर RSI का लेवल असी के उपर पहुँच गया है RSI का लेवल यहां पर अगर हम अदानी पावर की बात करें जनरली 87 तक जा सकता है बेस्ट अन प्रिवेस हिस्ट्री तो अभी हो सकता है कुछ दिन और चले बट रिटेल लिवेश्टो को सिंपल लिवेश्ट करेंगे कि यहां पर आप फ्रेश एंट्री मत लेना थोड़ा सा नम रूखोने दीजे स्टॉक का जरूर आपको एंट्री लेवल मिलेगा आप वहाँ पर खरी सकते हैं अगर आप इंडिकेटर देखें तो कितने इंडिकेटर इसके ऊपर ओरबोड जोन में आप सारे देख सकते हैं बट यहां पर 5 indicators को overboard zone बताने हैं, तो हमारे चैनल का प्रियास है, कि आप overboard zone में किसी stock को ना खरीदें, हो सकता है, कुछ दर्शुकों कोई बात अच्छी ना लगे, तो उसके लिए शमा चाहेंगे, बट price का technical confirmation है, और यहां से, अगर हम volume की दर्श्टी से देखें, तो volume ने ये long term के लिए, बहुत अच्छा confirmation दिया है, कि बहुत बड़े है stock जाएगा उपर जाने के लिए, हमारा 2 महिने का रेटन 81%, पर हम overboard stock को recommend नहीं करेंगे, किसी को भी buy करने के लिए, हम actively future and option में trade करते हैं, अगर आपको हमारी ये paid service चाहिए, तो हमसे बात कर सकते हैं, fully managed service, mail drop कीजे, आपके लिए 4 वीडियो प्रसुत हैं, जैहिंज भारत, bye guys,